जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को धन त्रयोदशी, धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान लक्ष्मी नारायण आप सभी की मनोकामना पूरी करें। माता लक्ष्मी आप सभी के घर में अपना स्थायी वास करें। ऐसी ही मंगल कामना के साथ आइए सुनते हैं धनतेरस के दिन सुनी जाने वाली सभी कहानियां। मैं आपको गणेश भगवान की कहानी सुनाऊंगी, माता लक्ष्मी की कहानी सुनाऊंगी, कुबेर भगवान और धन्वंतरी भगवान की कहानी भी सुनाऊंगी, क्योंकि धनतेरस के दिन गणेश लक्ष्मी के साथ भगवान कुबेर और भगवान धन्वंतरी की भी पूजा की जाती है। तो आइए सबसे पहले सुनते हैं भगवान गणेश की कहानी। बोलिए गजानन गणेश की जय हो। बहुत समय पहले की बात है। बात तब की है जब भगवान विष्णु का विवाह लक्ष्मी जी के साथ निश्चित हो गया था। विवाह की तैयारियां हो रही थी। सभी देवी देवताओं को निमंत्रण भेजे गए, पर गणेश जी को नहीं बुलावा दिया गया। अब कारण जो भी रहा हो, भगवान विष्णु की बारात आने का समय हो गया। सभी देवी देवता विवाह समारोह में आ गए तो सबने देखा कि गणेश जी तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। वे आपस में निर्चा चर्चा करने लगे कि गणेश जी क्यों नहीं आए, क्या उन्हें नहीं बुलाया या वे खुद ही नहीं आए। सब इसी बात पर सोच ही रहे थे कि सोचा कि चलो भगवान विष्णु से ही पूछ लें। तब भगवान विष्णु से पूछा, तब उन्होंने कहा कि हमने गणेश जी के पिता भोलेनाथ महादेव को न्योता भेजा है। यदि गणेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते तो आ जाते, अलग से न्योता देने की आवश्यकता ही क्या है। और एक बात ये भी है कि उनको सवा मन मूंग, सवा मन चावल, सवा मन घी, सवा मन लड्डू का भोजन दिन भर में चाहिए। गणेश जी ना ही आए तो अच्छा है, दूसरे के घर जाकर इतना खाना पीना अच्छा भी नहीं लगता। अभी इतनी बातचीत कर ही रहे थे कि किसी ने सुझाव दिया, यदि किसी कारण से गणेश जी आ भी गए तब उन्हें द्वारपाल बनाकर यहीं बैठा देंगे कि घर की देखभाल करना। आप चूहे पर बैठकर धीरे धीरे चलोगे, बारात से वैसे भी पीछे रह जाओगे। ये सुझाव भी सबको बहुत पसंद आ गया। भगवान विष्णु ने भी अपनी सहमति दे दी। अब होना क्या था, इतनी देर में ही गणेश जी वहां आ गए। उन्हें समझा बुझाकर घर की रखवाली पर बैठा दिया। बारात चल दी। नारद जी ने देखा कि गणेश जी तो दरवाजे पर बैठे हैं। गणेश जी के पास गए और कारण पूछने लगे। तब गणेश जी बोले कि विष्णु भगवान ने मेरा बड़ा अपमान किया है। तब नारद जी ने सुझाव दिया कि अपनी मूषक सेना को भेज दो, वह रास्ता खोद देगी, उनके वाहन तो धरती में ही धंस जाएंगे, ना वे आगे जाएंगे ना विवाह होगा, तब आपको सम्मान से बुलाना पड़ेगा। अब गणेश जी ने अपनी मूषक सेना जल्दी से आगे भेज दी। सारी सेना ने जाकर जमीन खोद डाली। बारात वहां से निकली तो रथों के पहिए धरती में धंस गए। लाख कोशिश करें पर पहिए नहीं निकले। सभी ने अपने अपने उपाय कर लिए पर पहिए तो निकले ही नहीं, बल्कि जगह जगह से टूट गए। अब किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें।
तब नारद जी बोले कि आप लोगों ने गणेश जी का अपमान किया, इसी कारण विघ्न आया है। यदि उन्हें मना कर लाएं तो कार्य सिद्ध हो जाएगा और ये संकट भी टल जाएगा। तब शंकर भगवान ने अपने दूत नंदी को भेजा कि गणेश जी को लेकर आओ। गणेश जी आए, उनका आदर के साथ पूजन किया। तब जाकर कहीं रथों के पहिए निकले। अब पहिए निकल तो गए, पर टूटे फूटे थे, अब उन्हें ठीक कौन करे। पास के खेत में एक खाती काम कर रहा था, उसे बुलाया। खाती ने अपना काम शुरू करने से पहले जोर से बोला, बोलो गजानन गणेश की जय हो। यह कहकर गणेश जी की वंदना मन ही मन में करने लगा। देखते ही देखते उसने सारे पहिए ठीक कर दिए। तब देवी देवताओं ने पूछा कि तुमने गजानन गणेश की जय क्यों बोली? तब खाती कहने लगा कि गणेश जी को तो पहले मनाना पड़ता है, आपने गणेश जी को नहीं मनाया होगा, उनकी पूजा नहीं की होगी, इसीलिए तो इतना विघ्न आया है। हम तो मूर्ख हैं, अज्ञानी हैं, फिर भी पहले गणेश जी पूजते हैं, उनका ध्यान करते हैं। आप तो देवता हैं, फिर कैसे भूल गए? अब आप लोग गणेश जी की जय बोलो और आगे चलो, आपके सब काम हो जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा। तब सभी ने गणेश भगवान की पूजा की, उनकी जय बोली और बारात आगे चल दी। विष्णु भगवान का लक्ष्मी जी के साथ विवाह संपन्न हो गया। सभी सकुशल घर लौट आए। हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने विष्णु जी के काज संवारे, ऐसे ही सबके काज सिद्ध करना। बोलो गजानन गणेश की जय हो। अब सुनते हैं माता लक्ष्मी की कहानी। बोलिए महालक्ष्मी माता की जय हो। बहुत समय पहले की बात है। एक बार भगवान विष्णु ने सोचा कि चलो मृत्यु लोक में चला जाए और वहां पर चलकर देखता हूँ कि सारी व्यवस्था ठीक से चल रही है या नहीं। तो भगवान मृत्यु लोक में विचरण करने के लिए आने लगे। तब लक्ष्मी जी ने उनसे पूछा, प्रभु आप कहाँ जा रहे हैं? तब भगवान विष्णु ने कहा, देवी मैं मृत्यु लोक में जा रहा हूँ। तब लक्ष्मी जी ने भी उनसे साथ चलने का आग्रह किया। विष्णु जी मना करने लगे। तब लक्ष्मी जी हट करने लगी। तब भगवान विष्णु बोले कि ठीक है, जो बात मैं कहूँ अगर तुम मानो तो फिर तुम मेरे साथ चल सकती हो। तब लक्ष्मी जी ने कहा, प्रभु मैं तो आपकी सारी बात मानती हूँ, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूंगी। लक्ष्मी जी भगवान विष्णु की बात मान गई और भगवान विष्णु के साथ भूमंडल पर आ गई। कुछ देर बाद एक स्थान पर पहुंचकर भगवान विष्णु जी ने लक्ष्मी जी से कहा कि हे देवी, अब तुम यहीं पर ठहरो, मेरे पीछे मत आना। जब तक मैं यहाँ ना आ जाऊं तब तक तुम्हें यहीं पर रहना है। मैं अब दक्षिण दिशा की ओर जा रहा हूँ, ना ही तो तुम्हें वहां पर आना है और ना ही देखना है।
विष्णु जी तो इतना कहकर चले गए। विष्णु जी के जाने के बाद लक्ष्मी जी ने मन में सोचा कि आखिर दक्षिण दिशा में ऐसा क्या है जो भगवान ने मुझे वहां आने से मना किया है और देखने से भी मना किया है, जबकि भगवान स्वयं वहां पर गए हैं। लक्ष्मी जी से तो नहीं रहा गया। जैसे ही भगवान थोड़ा आगे बढ़े तो लक्ष्मी जी भी पीछे पीछे चल दी। अभी थोड़ी ही दूर चली थी कि उन्हें सरसों का एक खेत दिखाई दिया, जिसपे खूब सुंदर फूल लगे हुए थे। सरसों के फूलों की शोभा देखकर तो लक्ष्मी जी मंत्रमुग्ध हो गई। उन्होंने कुछ फूल तोड़े और अपना श्रृंगार किया। श्रृंगार करने के बाद आगे चली। आगे चली तो एक गन्ने का खेत था। गन्ने के खेत से लक्ष्मी जी ने कुछ गन्ने तोड़े और उन्हें चूसने लगी। तभी वहां पर विष्णु जी आ गए और लक्ष्मी जी को गन्ने चूसते देखकर और उन्हें श्रृंगार किए देखकर बड़े नाराज हुए और नाराज होकर उन्होंने लक्ष्मी जी को श्राप दे दिया कि देवी, मैंने तुम्हें इधर आने से मना किया था पर तुम नहीं मानी और किसान के खेत से तुमने चोरी कर ली। अब आपको दोष लग गया है। अब आपको किसान के घर में बारह साल तक सेवा करनी होगी, तभी आपका ये दोष उतरेगा। ऐसा कहकर भगवान उन्हें वहीं छोड़कर क्षीर सागर वापस चले गए। अब लक्ष्मी जी उस गरीब किसान के घर रहने लगी। एक दिन लक्ष्मी जी ने किसान की पत्नी से कहा कि तुम स्नान करके पहले मेरी बनाई गई इस देवी लक्ष्मी का पूजन करो, फिर रसोई बनाना। तुम जो मांगोगी वो मिलेगा। किसान की पत्नी ने ऐसा ही किया। पूजा के प्रभाव और लक्ष्मी जी की कृपा से उस किसान का घर दूसरे ही दिन से अन्न, धन, रत्न, स्वर्ण आदि से भरने लगा। लक्ष्मी जी ने किसान को धन धान्य से पूर्ण कर दिया। किसान के बारह साल तो बड़े आनंद से कट गए। बारह साल बाद लक्ष्मी जी जाने को तैयार हुई। विष्णु जी लक्ष्मी जी को लेने आए। तब किसान ने कहा कि मैं तो लक्ष्मी जी को नहीं भेजूंगा। तब भगवान बोले कि इन्हें कौन रोक सकता है, ये तो चंचला हैं, कहीं भी नहीं रुकती। इन्हें तो बड़े बड़े भी नहीं रोक पाए। इन्हें मेरा श्राप लगा था, इसीलिए बारह साल से तुम्हारे घर में रह रही थी और सेवा कर रही थी। इनकी सेवा का समय अब पूरा हो गया है। लेकिन किसान तो हट पर अड़ गया, बोला कि नहीं, मैं तो लक्ष्मी जी को अपने घर से नहीं जाने दूंगा। तब लक्ष्मी जी बोली कि किसान, तुम मुझे अपने घर रोकना चाहते हो तो जैसा मैं कहूँ वैसा करो। कल तेरस है, तुम कल घर को लीप पोत कर अब अच्छी तरह से साफ करना, रात में घी का दीपक जलाकर रखना और शाम के समय मेरा पूजन करना। एक तांबे के कलश में रुपए भरकर मेरे लिए रखना, मैं उस कलश में निवास करूंगी, किंतु पूजा के समय मैं तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी। इस एक दिन की पूजा से एक साल तक मैं तुम्हारे घर से नहीं जाऊंगी। इतना कहकर देवी लक्ष्मी दीपकों के प्रकाश के साथ दसों दिशाओं में फैल गई।
अगले दिन तेरस थी। किसान ने लक्ष्मी जी के कहे अनुसार विधि अनुसार पूजन किया, तब उसका घर धन धान्य से पूर्ण हो गया। पूरे एक साल तक लक्ष्मी जी उसके घर में रही। फिर किसान और उसकी पत्नी हर साल तेरस के दिन लक्ष्मी जी की पूजा करने लगे। पूजा के प्रभाव से लक्ष्मी जी उसके घर में हमेशा वास करती। कथा सुनने के बाद हाथ जोड़कर लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें, हे लक्ष्मी माता, जैसे आपने किसान की दरिद्रता दूर की, जैसे उसके घर में अपना वास किया, ऐसे ही आपकी पूजा करने वाले, कथा करने वाले सब पर अपनी कृपा बनाए रखना, सबको धन धान्य से पूर्ण करना, खूब सुख संपत्ति देना। बोलिए लक्ष्मी माता की जय हो। अब सुनते हैं कुबेर भगवान की कहानी। बोलिए कुबेर भगवान की जय हो। बहुत समय पहले की बात है, यज्ञदत्त नाम के एक ब्राह्मण थे। समस्त वेद शास्त्रों के ज्ञाता होने पर उन्होंने बहुत धन संपत्ति अर्जित की थी। उनकी पत्नी भी सर्वगुण संपन्न थी। कुछ दिनों बाद उन्हें एक पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसका नाम उन्होंने गुणनिधि रखा। लेकिन अपने नाम के विपरीत इस बालक में एक भी गुण नहीं था। बाल्यावस्था में इस बालक ने कुछ दिनों तक तो धर्म शास्त्रों का और विद्या का अध्ययन किया, लेकिन बाद में वह कुसंगति में पड़ गया। कुसंगति के प्रभाव से धर्म विरुद्ध कार्य करने लगा। अपनी माता से धन संपत्ति लेकर जुआ खेलने लगा। धीरे धीरे अपने पिता के द्वारा अर्जित धन और संपत्ति को नष्ट करने लगा। कुसंगति में रहने पर भी संध्या और स्नान करना नहीं छोड़ा, लेकिन शास्त्र निंदकों के साथ रहकर चोरी करने लगा, पर स्त्री गमन करने लगा, मद्यपान करने लगा और भी कुकर्म करने लगा। किंतु उनकी माता पुत्र के स्नेहवश उन्हें कुछ नहीं कहती, न ही उनके पिता को कुछ बताती। इसीलिए कभी भी यज्ञदत्त को कुछ पता नहीं चला। जब उनका पुत्र सोलह वर्ष का हुआ, तब उन्होंने एक शीलवती कन्या से उसका विवाह कर दिया, पर फिर भी उसने अपनी कुसंगति का साथ नहीं छोड़ा। उसकी माता उसे बड़ा समझाती कि तुम इस कुसंगति को त्याग दो, नहीं तो तुम्हारे पिता को अगर पता लगा तो अनिष्ट हो जाएगा। तुम अच्छी संगति करो, अपनी पत्नी के साथ रहो। यदि तुम्हारे कुकर्मों का राजा को पता लग गया तो वह हमें धन देना बंद कर देंगे और हमारे कुल का यश नष्ट हो जाएगा। पर बहुत समझाने पर भी वह नहीं सुधरते थे। उनके अपराध बढ़ते ही गए। उन्होंने वैश्यागमन में और ध्रुत क्रीड़ा में घर की सारी संपत्ति नष्ट कर दी। एक दिन अपनी सोती माँ के हाथ से अंगूठी निकाल कर ले गए और जुए में हार गए। अकस्मात एक दिन गुणनिधि के पिता यज्ञदत्त ने उस अंगूठी को एक जुआरी के हाथ में देखा। तब उन्होंने डांट कर पूछा कि यह अंगूठी तुम्हें कहाँ से मिली? जुआरी डर गया और उसने सब कुछ सत्य बता दिया।
जुआरी से अपने पिता के विषय में सुनकर यज्ञदत्त को बड़ा आश्चर्य हुआ और क्रोध भी आया। लज्जा से व्याकुल होते घर आए और उन्होंने अंगूठी के संबंध में प्राप्त हुई गुणनिधि के विषय में सारी जानकारी अपनी पत्नी से कही। उनकी माता ने गुणनिधि को बचाने का बड़ा प्रयास किया, पर यज्ञदत्त तो क्रोध से भरे थे और बोले कि मेरे साथ तुम भी अपने पुत्र से नाता तोड़ लो, तभी मैं भोजन करूंगा। पति की ऐसी बातें सुनकर माता चरणों में गिर गई और गुणनिधि को एक बार क्षमा कर देने की प्रार्थना की। जब गुणनिधि को इस बात का पता चला, तब उन्हें बड़ी आत्मग्लानि हुई। अपनी माता के उपदेशों का स्मरण कर शोक करने लगा। अपने कुकर्मों के कारण अपने आप को धिक्कारने लगा और पिता के भय से घर छोड़कर चले गए। पर उनके पास जीविका को कोई भी साधन नहीं था, इसीलिए जंगल में गए और वहां जाकर रोने लगे। इसी समय एक शिव भक्त विविध प्रकार की पूजन सामग्री से युक्त होकर अपने साथ अनेक शिव भक्तों को लेकर जा रहे थे। उस दिन सभी व्रतों में उत्तम, सभी वेद और शास्त्रों में वर्णित शिवरात्रि का व्रत था। उसी के निमित्त वे भक्तगण शिवालय में जा रहे थे। उनके साथ साथ वे अपने साथ ले जाए गए विविध पकवानों की सुगंध से गुणनिधि की भूख और बढ़ गई। वह भी उनके पीछे पीछे इस उद्देश्य से शिवालय में गए कि जब लोग जब ये लोग भोजन को शिवजी के निमित्त अर्पण कर सो जाएंगे, तब मैं उसे ग्रहण कर लूंगा। उन भक्तों ने शिवजी का षोडशोपचार से पूजन किया। नैवेद्य अर्पित करके वे शिवजी की स्तुति करने लगे। कुछ देर बाद जब वे भक्त सो गए, तब छिपकर बैठे गुणनिधि ने भोजन को उठा लिया। पर जैसे ही वे वापस आ रहे थे, तब उनके पैर में ठोकर लगी और उसी से एक शिवभक्त झाग गया। तब वह चोर चोर कहकर चिल्लाने लगा। गुणनिधि वहां से न, जान बचाकर भागे, पर एक नगर रक्षक ने उन्हें अपने तीर से मार गिराया। जब उसे लेने के लिए भयंकर यमदूत आए और उसे ले जाने लगे, तभी भगवान शिव ने अपने गणों से कहा कि इसने मेरा परम प्रिय शिवरात्रि का व्रत और रात्रि जागरण अनजाने में ही किया है, अतः इसे यमगणों से छुड़ा लाओ। यमगणों के विरोध करने पर शिवगणों ने उन्हें शिवजी का संदेश सुनाया और उसे छुड़ाकर भगवान शिव के पास ले गए। तब वह शिवगणों के साथ शिवलोक में चले गए और वहां सारे दिव्य भोगों का उपभोग करके उमा महेश्वर की सेवा करने लगे। पुनर्जन्म में वह कलिंगराज अर्दिम के पुत्र बने। कलिंगराज ने अपने पुत्र का नाम दम रखा। वह हमेशा ही शिवजी की आराधना में लगा रहता। बालक होने पर भी वह दूसरे बालकों के साथ शिवजी का भजन करता। युवावस्था को प्राप्त होने पर और अपने पिता के स्वर्गवास के बाद जब वह कलिंग के सिंहासन पर विराजमान हुए, तब राजा दम बड़ी प्रसन्नता के साथ सभी दिशाओं में भगवान शिव का प्रचार करने लगे। उन्होंने अपने राज्य के सभी ग्रामों में शिव मंदिरों में दीपदान की प्रथा का प्रचलन किया। उन्होंने सभी ग्राम प्रधानों को निर्देश दिया कि गांव के आसपास जितने भी शिवालय हों, वहां बिना किसी सोच विचार के सदा ही दीपक जलता रहना चाहिए।
और आजीवन इसी धर्म का पालन करने के कारण राजा दम ने बहुत सारी धर्म संपत्ति अर्जित अर्जित की। मृत्यु के बाद अलकापुरी के स्वामी हुए। ब्रह्मा जी के मानस पुत्र पुलस्त्य से विश्रवा का जन्म हुआ और विश्रवा के पुत्र वैश्रवण यानी कुबेर हुए। उन्होंने पूर्व जन्म में महादेव की आराधना करके विश्वकर्मा के द्वारा निर्मित इस अलकापुरी का उपभोग किया। जब वह कल्प व्यतीत हो गया और मेघ वाहन कल्प आरंभ हुआ, उस समय वह यज्ञदत्त के पुत्र जो प्रकाश का दान करने वाले थे, कुबेर के रूप में अत्यंत कठिन तपस्या करने लगे। दीपदान मात्र से मिलने वाले शिवजी के प्रभाव को जानकर वह शिवजी की नगरी काशी गई और वहां ग्यारह रुद्रों का ध्यान करके अनन्य भक्ति और स्नेह के साथ तन्मयता से भगवान शिव के ध्यान में मग्न होकर बैठ गए। वर्षों तक ऐसे तपस्या करने के बाद वहां भगवान शिव और देवी पार्वती प्रकट हुए। भगवान शिव ने प्रसन्न मन से अलकापति कुबेर को देखा और कहा कि मैं तुम्हारे तप से प्रसन्न हूँ और तुम्हें वर देने को तैयार हूँ। तुम अपनी मनोकामना बताओ। यह वाणी सुनकर कुबेर ने जैसे ही अपनी आंखें खोलकर देखा, उनको सामने भगवान शिव खड़े दिखाई दिए। वह प्रातःकाल के सूर्य जैसे हजारों सूर्यों से भी तेजवान थे। चंद्रमा उनके मस्तक पर चांदनी बिखेर रहे थे। भगवान शंकर के ऐसे तेज से कुबेर की आंखें बंद हो गई। कुबेर ने अपने नेत्र बंद कर लिए और अपने मन में विराजमान भगवान शिव से कहा, हे भगवान, मेरे नेत्रों को दिव्य दृष्टि दीजिए जिससे कि मैं आपके दर्शन कर सकूं। यही मेरे लिए सबसे बड़ा वर होगा, मुझे और कोई दूसरा वर नहीं चाहिए। कुबेर की यह बातें सुनकर भगवान शंकर ने अपनी हथेली से उनके मस्तक को छुआ और उन्हें दिव्य दृष्टि प्रदान की। दिव्य दृष्टि मिल जाने पर उन्होंने फिर से आंखें खोली। तब उनकी नजर देवी पार्वती पर पड़ी। देवी पार्वती को देखकर वह मन ही मन सोचने लगे कि भगवान के समीप यह सर्वसुंदरी कौन है? इन्होंने ऐसा कौन सा तप किया है जो मेरी तपस्या से भी बड़ा है? यह रूप, यह प्रेम, यह सौभाग्य, यह असीम शोभा सब कितना अद्भुत है। वह ब्राह्मण कुमार बार बार यही कहकर देवी की तरफ घूर घूर कर देखने लगा और इसी दोष के कारण उनकी बाईं आंख फूट गई। इस पर देवी पार्वती ने महादेव से कहा, हे प्रभु, यह दुष्ट तपस्वी बार बार मेरी तरफ देखकर क्या कह रहा है? देवी पार्वती की बातें सुनकर महादेव बोले, उमा देवी, यह तो आपका ही पुत्र है। यह तुम्हें दुष्ट दृष्टि से नहीं देख रहा, पर तुम्हारी अपार तप संपत्ति का वर्णन कर रहा है। देवी से ऐसा कहकर भगवान शिव कुबेर से बोले कि मैं तुम्हारे तप से प्रसन्न होकर तुम्हें वर देता हूँ कि तुम निधियों के स्वामी और यक्ष, किन्नरों और राजाओं के भी राजा होकर पुण्यजनों के पालक और सबके लिए धन के दाता बनो। मेरे साथ तुम्हारी मैत्री सदा ही बनी रहे। मैं नित्य ही तुम्हारे निकट निवास करूंगा। हे मित्र, तुम्हारा स्नेह बढ़ाने के लिए मैं अलकापुरी के पास ही रहूंगा। आओ अब उमा देवी के चरणों में प्रणाम करो, ये तुम्हारी माता हैं।
हे कुमार, तुम अत्यंत प्रसन्नचित होकर इनके चरणों में गिर जाओ। इस तरह वर देकर भगवान शंकर ने पार्वती जी से कहा, हे देवी, इस पर कृपा करो, यह तुम्हारा पुत्र है। भगवान शंकर का वचन सुनकर पार्वती जी ने प्रसन्न होकर कहा, हे वत्स, भगवान शिव में तुम्हारी निर्मल भक्ति सदा ही बनी रहे। महादेव जी ने तुम्हें जो वर दिए हैं, वे सब उसी रूप में तुम्हें सुलभ हों। मेरे रूप के प्रति तुम्हारे मन में ईर्ष्या है, इसी कारण तुम कुबेर नाम से प्रसिद्ध होंगे और तुम कुरूप होंगे। बस तभी से कुबेर जी का स्वरूप कुछ कुरूप है। ये माता पार्वती का ही श्राप था कि कुबेर जी अपनी कुरूपता के लिए प्रसिद्ध हैं। उनके तीन पैर माने जाते हैं और आठ दांत माने जाते हैं। उनकी जो मूर्तियां पाई जाती हैं, वे भी अधिकतर स्थूल और बेडौल ही होती हैं। हे धनपति कुबेर जी, सब पर अपनी कृपा बनाए रखना और सभी के घर में धन धान्य की वृद्धि करना। बोलिए कुबेर भगवान की जय हो। अब हम सुनते हैं धनतेरस के दिन सुनी जाने वाली भगवान धन्वंतरी की कहानी। बोलिए भगवान धन्वंतरी की जय हो। एक समय की बात है, सनकादिक मुनियों ने श्री सूत जी महाराज से कहा, हे सूत जी, हे महामुनि, अब आप हमें भगवान धन्वंतरी की कथा सुनाइए। भगवान धन्वंतरी की कथा सुनने की हमारी प्रबल इच्छा है। तब सूत जी बोले, हे मुनियों, अब आप पाप विनाशिनी भगवान धन्वंतरी की कथा को सुनिए। इस कथा को सुनने से सभी रोगों का नाश होता है। एक समय नारद जी सभी लोगों के कल्याण की इच्छा से समुद्र द्वीप पर्वत सहित संपूर्ण पृथ्वी का भ्रमण कर रहे थे। वहां उन्होंने सभी लोगों को विविध रोगों से दुखी देखा। यह देखकर नारद जी बड़े चिंतित हुए और स्वर्गलोक जा पहुंचे। स्वर्ग में इंद्रादिक सभी देवता भी रोगी हो रहे थे। यह देखकर तो नारद जी की चिंता और भी बढ़ गई। चिंतन करते हुए वे वैकुंठ में पहुंचे। वैकुंठ में नारद जी ने शंख चक्र अमृत कलशधारी और अभय हस्त धन्वंतरी रूप में भगवान विष्णु को देखा। श्री अर्थात लक्ष्मी, भू अर्थात पृथ्वी और नीला देवी उनकी चरण सेवा कर रही थी। ऐसे महात्मा धन्वंतरी रूपी श्री विष्णु जी को नारद जी ने भक्ति से प्रणाम किया और हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करने लगे। श्री नारद जी बोले, हे देवों के देव, हे जगन्नाथ, हे भक्तों पर दया करने वाले दीन बंधु, हे दया सागर, जगत की रक्षा में तत्पर आप मुझे शरणागत जानकर संतुष्ट कीजिए। हे भगवान, मैंने पृथ्वी आदि सभी लोगों में पर्यटन किया है और वहां के निवासी जनों को नाना रोगों से दुखी पाया है। किसी को ज्वर है, किसी को राज्यक्ष्मा ने धर दबाया है, कोई अतिस्वार, कोई खांसी, कोई पांडु रोग से पीड़ित है। इस प्रकार लोग अनेक रोगों से ग्रस्त और दुखी हैं। उन्हें देखकर मुझे बड़ा ही दुख हुआ और बारंबार मैंने चिंता की। मैंने सोचा कि ये लोग कैसे निरोगी होंगे और कैसे प्रसन्न रहेंगे। इसी चिंता से मन व्याकुल होकर मैं आपकी शरण में आया हूँ। हे विश्वात्मा, हे शरणागत, भूमि आदि लोगों की आप रक्षा कीजिए। त्रैलोक्य में आपके अतिरिक्त इनका और कोई रक्षक नहीं है।
भगवान श्री विष्णु नारद जी के वचनों को सुनकर बड़ी गंभीर वाणी में बोले, हे मुनि, आप भयभीत न हो। मैं आदि धनवंतरी इंद्र से आयुर्वेद प्राप्त कर पुनः अवतार लेकर सभी लोगों को निरोगी करूंगा। मैं कार्तिक मास कृष्ण पक्ष त्रयोदशी गुरुवार हस्त नक्षत्र के समय अवतार लेकर आयुर्वेद का उद्धार करूंगा। आप संदेह न करें। भगवान विष्णु के वचनों को सुनकर नारद जी बड़े प्रसन्न हुए और हर्ष से बोले, हे भगवान, अब आप हमें धन्वंतरी भगवान की पूजा विधि बताइए। धन्वंतरी पूजा में कौन सा ध्यान करें, कौन सा विधान करें, उसका क्या नियम है और उसका क्या फल है, किस समय किसने उस पूजा को किया, पूजा में क्या क्या चीजें चाहिए। हे देव देवेश्वर, लोगों पर अनुग्रह करने की इच्छा से कृपा से मुझे सब बताइए। तब भगवान श्री हरि बोले, हे नारद जी, तुमने लोकोपकार की इच्छा से बड़ी ही अच्छी बात पूछी है। अतः तुमसे पाप नाशनी, रोग नाशनी कथा को कहता हूँ। धनगुप्त राजा के निमित्त कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी गुरुवार हस्त नक्षत्र के समय मैं रात्रि के प्रथम प्रहर में गुप्त धन के समान धन्वंतरी नाम से अवतीर्ण होता हूँ। अतः वह दिन संसार में धन त्रयोदशी धनतेरस के नाम से प्रसिद्ध होगा। यह सभी कामनाओं को देने वाली है। नारद जी ने पूछा, हे भगवान, कृपा विस्तार से कहिए कि बड़भागी धनगुप्त कहाँ हुआ और आपके दर्शन की प्राप्ति के लिए उसने कौन सा व्रत किया? हे दया सागर नारायण, उसने आपका पूजन क्यों किया था? तब भगवान कहते हैं, पहले अवंतीपुर यानी उज्जैन में धनगुप्त नाम का एक राजा धर्म मार्ग से प्रजा का पालन करने वाला हुआ। वह सभी लोगों का प्यारा था और उदार चित्त वाला था। उसे क्षय रोग हो गया। उससे वह दिन रात पीड़ित रहने लगा। पीड़ा की निवृत्ति के लिए उसने जप होम नाना प्रकार की औषधियां की, परंतु वह निरोगी नहीं हुआ। तब वह खिन्न होकर विलाप करने लगा। राजा की स्त्री त्रिलोक में प्रसिद्ध पतिव्रता और सदाचारिणी थी। उसने भी अपने पति की मंगल की आकांक्षा से बहुत से नियम किए, बहुत से उपवास किए, पर राजा निरोगी नहीं हुआ। अंत में वह स्त्री भी अतिसार रोग से रोगिणी हो गई। हे मुने, उस राजा ने उस राजा से उस पतिव्रता स्त्री के पांच पुत्र हुए। वे क्रमशः आमवात, पलीहा, कुष्ठ, खांसी और श्वास से पीड़ित हुए। उनको भी रोग से छुटकारा नहीं मिला। राजा रानी अपने पुत्रों को रोगग्रस्त देखकर बहुत दुखी रहते थे। स्त्री पुत्रों को रोग के सागर से मुक्त कराने की इच्छा से चिंतित राजा घोर वन में चला गया। वन में राजा ने महामुनि भारद्वाज को बैठे देखा। राजा ने उन्हें भक्ति से प्रणाम किया और अपना दुख बताया। महामुनि भारद्वाज से राजा ने रोग कष्ट निवारण का उपाय पूछा। तब भारद्वाज मुनि ने कहा, हे राजन, तुम्हारा वृतांत मैंने जान लिया। तुम अति शीघ्र महाविष्णु धन्वंतरी की शरण में जाओ। मनुष्य उनके दर्शन मात्र से घोर दुस्तर रोगों से भी मुक्त हो जाता है। तब राजा ने भारद्वाज मुनि से उक्त बातें सुनकर कहा, हे महात्मन, कृपा करके उनकी आराधना विधि मुझे भली भांति समझाइए।
तब ऋषि भारद्वाज बोले, हे राजन, उस विधि को मैं कहता हूँ, सावधान होकर सुनिए। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी के शुभ दिन प्रातःकाल उठकर शौच मुख मार्जन के बाद स्नान करें। शुद्ध वस्त्र पहनकर गुरु से प्राप्त उपदेश के अनुसार भगवान धन्वंतरी का ध्यान करें और कहें, हे देव, मैं आपका भक्त हूँ। आप में चित्त लगाकर आपका व्रत करूँगा। आप मुझे लक्ष्मी दीजिए, विजय दीजिए और आरोग्य दीजिए। हे देवों के देव धन्वंतरी से ऐसी प्रार्थना करके उनकी षोडशोपचार से पूजा करें। पूजा करने के बाद तेरह धागों का सूत्र लेकर तेरह गांठ वाला दोरक बनाएं। इस दोरक की भक्ति से पूजा करें और इसे पुरुष अपने दाहिने हाथ में और स्त्रियां अपने बाएं हाथ में बांधें। बांधने से पहले प्रार्थना करें कि हे धन्वंतरी, हे महाभाग, आप जरा यानी बुढ़ापा और रोग को मिटाने वाले हो। इसीलिए हे दयानिधि, आप इस सूत्र रूप से सकुटुंब मेरी रक्षा कीजिए। मैं दिन रात आधि, व्याधि, जरा और मृत्यु के भय से त्रस्त हो रहा हूँ। हे देवों के देव, शरण में आए, आप मेरी रक्षा कीजिए। सूत्र बांधने के बाद देवों के देव धन्वंतरी को भक्ति पूर्वक अर्घ्य निवेदित करें और कहें कि हे देवों के देव, हे दयाकारी धन्वंतरी, आप लोकोपकार के लिए, आयुर्वेद की अभिवृद्धि के लिए, मनुष्यों के हित के लिए और जरा मरण का नाश करने के लिए ही अवतरित हुए हैं। मैं आपको अर्घ्य प्रदान करता हूँ, आप स्वीकार करें। इसके बाद ब्राह्मण को वायन दान करें। वायन दान करने के लिए गेहूं के आटे में दूध और घी डालकर पकाएं। पकने पर शक्कर डालें। केसर, कपूर, इलायची, लौंग, जावित्री डालकर इस सिद्ध नैवेद्य को भगवान को अर्पित करें। आधा प्रसाद ब्राह्मण को अर्पित करें और आधा स्त्री पुत्र आदि सहित स्वयं ग्रहण करें। हे राजन, इस विधि से व्रत करने से साक्षात धन्वंतरी स्वयं प्रकट होकर तुम्हारा अभिष्ट सिद्ध करेंगे। इतनी कथा सुनाकर भारद्वाज मुनि चुप हो जाते हैं। सूत जी कहते हैं, हे मुनिवरो, राजा धनगुप्त ने मुनि की आज्ञा पाकर उनके कहे अनुसार तेरह वर्ष तक भक्ति से व्रत किया। एक दिन व्रत की समाप्ति पर साक्षात धन्वंतरी भगवान प्रकट हुए। राजा ने प्रणाम कर उनकी बड़ी स्तुति की। भक्ति पूर्वक की गई स्तुति स्वीकार करके भगवान धन्वंतरी बोले, हे राजन, अब तुम डरो मत, तुम्हारा मंगल होगा। तुमने हमसे वर मांगा है, हमसे वर मांगो। तब राजा ने पुनः उन्हें प्रणाम किया और उनकी स्तुति की। हे धन्वंतरी भगवान, हे ब्रह्मांड नायक, आपको नमस्कार है। हे आयुर्वेद स्वरूप जगत के अंतर्यामी, आपको नमस्कार है। हे जगत के सुखदाई देवों के देव, हे दया सागर, हे महादेव, आप मुझ शरणागत अपराधी की रक्षा करें। मैं कुटुंब सहित जन्म, मृत्यु, जरा आदि के रोगों से पीड़ित हूँ।
भगवान धन्वंतरी यह स्तुति सुनकर मेघ गर्जन के समान गंभीर वाणी में मुस्कुराते हुए बोले, हे महाराज, ठीक है ठीक है, मैं तुम्हारी स्तुति से प्रसन्न हूँ, अब तुम वर मांग लो। तब राजा ने कहा, हे देवों के देव, यदि आप प्रसन्न हैं तो सबसे पहले स्त्री पुत्रों सहित मुझे आरोग्य दीजिए। ऐसी प्रार्थना सुनकर भगवान ने कहा, हे राजन, तुमने जो प्रार्थना की है वह पूर्ण होगी। इसके अतिरिक्त भी मैं तुम्हें वर देता हूँ, सावधान होकर सुनो। तुमने जिस प्रकार यह व्रत किया है, इसी तरह से जो भी व्रत करेंगे उनको आरोग्य प्रदान कर मैं अपनी स्थिर भक्ति दूंगा। सूत जी कहते हैं कि भगवान धन्वंतरी ऐसा वरदान देकर अंतर्ध्यान हो गए। राजा धनगुप्त अपनी पुरी में लौट आए। राजा नित्य स्त्री पुत्रों सहित अमृत पाणी भगवान धन्वंतरी की स्तुति करने लगे। उसने पृथ्वी लोक में नाना प्रकार के सुख भोगे और अंत में भगवान धन्वंतरी की कृपा से मोक्ष पद को प्राप्त किया। सूत जी कहते हैं, ये मैंने आपसे भगवान धन्वंतरी की जन्मोत्सव कथा सुनाई है। इस कथा को जो कोई भी सुनता है उसके सभी पापों का नाश होता है। कथा सुनने के बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करें, हे धन्वंतरी भगवान, हम सभी को लक्ष्मी दीजिए, विजय दीजिए और आरोग्य दीजिए। हमारा परिवार रोगों से दूर रहे, हम सबकी रक्षा कीजिए। बोलो धन्वंतरी भगवान की जय हो। अब सुनते हैं सभी कथा कहानी के साथ सुनी जाने वाली तपसी लपसी की कहानी। एक तपसी था और एक लपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता और लपसी रोज सवा सेर की लापसी बनाता, भोग लगाता, घंटी बजाता और जीम लेता। एक दिन दोनों में झगड़ा हो गया। तपसी बोला कि मैं बड़ा हूँ, लपसी कहने लगा कि नहीं मैं बड़ा हूँ। तपसी बोला कि मैं रोज भगवान की तपस्या करता हूँ, इसीलिए मैं ही बड़ा हूँ। लपसी बोला कि मैं रोज भगवान को सवा सेर की लापसी का भोग लगाता हूँ, इसीलिए मैं बड़ा हूँ। दोनों आपस में झगड़ रहे थे। नारद जी वहां से गुजरे तो दोनों को झगड़ते देखा। पूछने लगे कि क्यों झगड़ रहे हो? तब दोनों ने अपनी अपनी बात कह दी। नारद जी बोले कि तुम लोग आपस में झगड़ा मत करो, तुम में से कौन बड़ा है इस बात का फैसला मैं कर दूंगा। अगले दिन सुबह सुबह तपसी और लपसी दोनों नहा कर आ रहे थे। नारद जी ने दोनों के रास्ते में सवा सवा करोड़ की अंगूठी रख दी। तपसी ने अंगूठी देखी तो उसने तुरंत उठा ली। इतनी कीमती अंगूठी देखकर उसके मन में लालच आ गया। सोचने लगा कि बड़ी कीमती अंगूठी है, इसे बेचूंगा, बहुत सारे पैसे मिलेंगे। उन पैसों से एक बहुत बड़ा यज्ञ करूंगा और अपने आप को बड़ा साबित कर दूंगा।
उधर लपसी ने अंगूठी देखी तो सोचने लगा, अरे किसी की कीमती अंगूठी गिर गई है। लेकिन उसने अंगूठी को हाथ तक नहीं लगाया। सोचने लगा कि कहीं मैंने उठा ली तो चोर डाकू मेरे पीछे पड़ जाएंगे, कहीं मुझे मार दिया तो। वो तो रोज की तरह सवा सेर की लापसी बनाई, भगवान को भोग लगाया, घंटी बजाई और जीभ लिया। थोड़ी देर में नारद जी वहां पर आए। दोनों कहने लगे कि बताओ नारद जी, हम दोनों में से कौन बड़ा है? तो नारद जी बोले कि दोनों खड़े हो जाओ। दोनों खड़े हो गए। जैसे ही दोनों खड़े हुए, तपसी के पैर के नीचे से अंगूठी निकली जो उसने तपस्या करते टाइम अपने पैर के नीचे छुपा ली थी। तो नारद जी तपसी से बोले कि इतनी तपस्या कर ली तूने, पर तेरे मन का लालच अभी तक नहीं गया। जा, अब तुझे तेरी तपस्या का भी कोई फल नहीं मिलेगा। इतना सुनना था कि तपसी तो जोर जोर से रोने लगा। रोते रोते नारद जी के पैरों में गिर गया। बोला, महाराज दया करो और बताओ कि मुझे मेरी तपस्या का फल कैसे मिलेगा। तब नारद जी बोले कि जो अपने घर में गाय कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा। दीवा जलाकर हाथ नहीं जोड़ेगा, ब्राह्मण को भोजन कराकर दक्षिणा नहीं देगा, तब उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा। साड़ी देकर भेंट नहीं देगा तो उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा। जो सारी कहानी कहकर तेरी कहानी नहीं कहेगा, तब उसके सारे पुण्य सारे फल तुझे मिल जाएंगे। बस तभी से सभी कथा कहानी के साथ तपसी लपसी की कहानी जरूर सुननी चाहिए, नहीं तो किसी भी कथा कहानी का फल नहीं मिलता।